बिहार के IPS ऑफिसर की बात नहीं कर रहा हूँ जो 18 साल का IPS बन गया था, ठीक है, उस इंसान की बात करो जिसकी 21 साल एज हो चुकी है। तो भाई साहब उसके लिए एम्प्लॉयमेंट अगर नहीं है तो भाई उससे ज्यादा बेइज्जती समाज में किसी की नहीं है। मतलब ये होता है कि भाई आप लोगों का ये सप्ताह कैसा गया है उसका रिव्यू कर लो। ओवरऑल Unemployment Rate जो है वो अनचेंज है, यानी कि 3.2 है, ठीक है। इंटरनेशनल वर्कर्स डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है जरा बताइए, देखता हूँ कौन कौन बताता है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर, और ये कितना इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग इसको ध्यान से समझोगे तो यूपीएससी में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। यार ये एक तरीके से आप लोगों ने एक कहावत सुनी होगी कई बार कि यहाँ पर जो एम्प्लॉयमेंट है वो एक नवयुवक, एक, एक ऐसा इंसान जो कि बेसिकली जवान इंसान है, 18-21 साल के ऊपर एज हो चुकी है, बिहार के IPS ऑफिसर की बात नहीं कर रहा हूँ जो 18 साल का IPS बन गया था, ठीक है, उस इंसान की बात करो जिसकी 21 साल एज हो चुकी है। तो भाई साहब उसके लिए एम्प्लॉयमेंट अगर नहीं है तो भाई उससे ज्यादा बेइज्जती समाज में किसी की नहीं है। मतलब अगर आप लोग बेरोजगार हो तो बेरोजगारी अपने आप में गाली है आज की डेट में समाज के अंदर में। ये रियलिटी है, आप लोग फील कर रहे होगे, मुझे एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है इसके ऊपर में। यहाँ पर सरकार क्या बोल रही है, सरकार ये बोले कि Unemployment Rate जो है वो नीचे नहीं गिरा है, ये Labour Survey के द्वारा बताया गया है। मतलब जो Unemployment Rate है जहाँ पर था वो वहीं पर ही है, ऐसा नहीं कि Unemployment Rate नीचे गिर गया है। यानी कि लास्ट ईयर जो Unemployment Rate था 2022-23 में वो ऐसा का ऐसा ही है 2023-24 के अंदर भी, वो नीचे नहीं गया। यानी कि जितने बेरोजगार यहाँ पर पहले थे उतने ही बेरोजगार यहाँ पर है, उससे नीचे नहीं पहुँची है चीजें, इनके द्वारा ये बोला जा रहा है। और ये बोला गया कि 3.2 रहा है, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो कि सरकार के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है उसमें इनके द्वारा ये बातें बोली गई है। तो मतलब कहने का यह है कि इनके हिसाब से ये सिमिलर ही चल रहा है पहले के कंपेयर में जैसा था। अब यहाँ पर भी आप लोगों को अलग-अलग तरीके से देखने को मिलेगा, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। आप लोग क्या लगता है कि शहर में ज्यादा अनएम्प्लॉयड लोग, लोग रहते हैं या फिर गाँव में, यानी कि कहाँ पर ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट होता है, सिटीज में या फिर मतलब एक तरीके से विलेज में है तो वी लिखेगा और सिटी में है तो यहाँ पर सी लिखेगा। तो इससे पता चलेगा कि कहाँ पर ज्यादा लोग बेरोजगार रहते हैं। आप लोग इसको समझ पाओगे अच्छे से। अभी ध्यान से सुनिएगा इसको। ये यहाँ पर पहले तो ये याद रखना कि 23-24 का डेटा है आप लोगों के सामने, क्योंकि जब यहाँ पर साल कंप्लीट हो जाता है तो उसका Analysis किया जाता है। जैसे मैं आप लोगों को बोलता हूँ Analysis अपनी लाइफ में आप लोग यहाँ पर तीन तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तीन तरीके से अगर इंप्लीमेंट करोगे तो भाई आप लोगों की लाइफ बहुत ही अच्छी हो जाएगी, और चौथा भी अगर आप लोगों ने ऐड कर लिया तो लाइफ जो है वो बल्ले बल्ले हो जाएगी। बताऊँ कौन कौन से हैं, कहाँ कहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर अपना रिव्यू करना चाहिए। अगर आप लोगों ने इसके अंदर में भाई साहब रिव्यू करना स्टार्ट कर दिया तो जिंदगी के मजे हो जाएँगे।
पहला जो आप लोगों को जो बेसिकली रिव्यू करने की बात होती है, ये होता है कि भाई आप लोगों का ये सप्ताह कैसा गया है उसका रिव्यू कर लो कि भाई हम लोगों ने इस सप्ताह को कैसे यूटिलाइज किया है। अगर ये सप्ताह आप लोगों ने अच्छे से यूटिलाइज किया है, क्या कमियाँ रही है, क्या खामियाँ रही है, अगर इंसान ने इसको पेपर पर पेन पेन कॉपी लेकर बैठकर अगर इसको ठीक करना सीख लिया तो ये इंसान जो है बहुत सारी गलतियों को सुधारता हुआ नजर आएगा। दूसरा यहाँ पर पहला वीकली हो गया, दूसरा हो गया मंथली। अगर मंथली आप लोगों ने चेक कर लिया, रिव्यू कर लिया, तो भाई और शानदार तरीके से आप लोगों को चीजें देखने को मिलेगी। और अगर आप लोग ईयरली में जाओगे, इंसान ईयरली अगर अपने आप को डिसाइड कर ले कि क्या क्या करना है, तो भाई जिंदगी संभलती हुई बहुत शानदार तरीके से नजर आएगी। अब इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, ये सारे ही आप लोग कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, एक बार को जो भी कर रहे हो वो अपनी जगह, क्योंकि ड्यूरेशन रहता है इसके अंदर में। अगर आज की डेट में आप लोगों ने ये इसके ऊपर में स्टार लगा लेना, अगर डे वाइज आप लोगों ने ये रिव्यू करना स्टार्ट कर दिया तो इनकी सारों की फुलफिलमेंट अपने आप ही हो जाएगी, अगर मैं मोटे-मोटे तौर पर बोलूं। यानी कि आज का दिन आप लोगों ने कैसे यूटिलाइज किया है, अगर अपने बिस्तर पर जाने से पहले आप लोगों ने उसको रिव्यू कर लिया कि हाँ यार आज का दिन सेटिस्फैक्टरी हुआ है और मजा आ गया आज का दिन एंजॉय करने में, अगर ये करना स्टार्ट कर दिया तो आप लोगों की जिंदगी जिस लेवल पर चेंज होगी ना, तो भाई आप लोग उस लेवल पर कभी सोच भी नहीं सकते कि यार हम भी इतना कुछ कर सकते हैं। इतना पावरफुल यहाँ पर ये होता है। तो सरकार भी यहाँ पर रिव्यू कर रही है वो पूरे साल की, पर आप लोग को डेली रिव्यू करना है अपनी परफॉर्मेंस को। और जो बच्चे कर रहे हैं ना कि डेली कमेंट बॉक्स में अपना शेड्यूल लिख दे रहे हैं और फिर शाम को आकर उस पर टिक लगा रहे हैं कि हाँ ये पूरे हो गए हैं, भाई साहब कुछ दिनों बाद देखना आप लोग का माइंडसेट किस लेवल पर चेंज होने वाला है। ये चीजें ऐसी होती है ना, देखो <laughs> इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ मैं आप लोगों को, किसी के शरीर में अगर पेन हो रहा है ना, आप लोग उसको देख नहीं सकते, नाप नहीं सकते, या इंसान कितना खुश है थोड़ा बहुत चेहरे से आप लोग देख सकते हो कि दुखी या खुश है, पर आप लोग उसको नाप नहीं सकते। इसी तरीके से भाई साहब ये ऐसा इंप्रूवमेंट है जो कि रियलिटी में आप लोग नाप नहीं सकते, पर लेकिन रिजल्ट ऐसा दिखाएगा कि दुनिया आप लोगों को नापती रह जाएगी कि कर कैसे गया इंसान। तो इसलिए इस पर आप लोग जरूर काम करिए, ठीक है। अभी यहाँ पर इन्होंने क्या बताया, इन्होंने कहा कि ओवरऑल Unemployment Rate जो है वो अनचेंज है, यानी कि 3.2 है प्रीवियस ईयर की तरह अब की बार भी। पर लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट इन रूरल एरिया जो है वो डिक्रीज हो गया है फ्रॉम 5.3 से यहाँ पर 2.5 आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। अर्बन एरिया में Unemployment Rate जो है वो ड्रॉप हुआ है 7.7 से लेके 5.1 पर। अभी मैंने आप लोगों को पहले ही क्वेश्चन क्यों पूछा, क्योंकि ये क्वेश्चन इंटरव्यू का है यहाँ पर, क्योंकि मैं भी अभी जब कमेंट बॉक्स देख रहा था और मैंने पूछा कि ज्यादा जो बेसिकली अनएम्प्लॉयड लोग कहाँ पर रहते हैं, Unemployment Rate रेट ज्यादा कहाँ पर है, तो कुछ ने बोला था वी यानी कि विलेज के अंदर में, कुछ ने बोला था सी यानी कि सिटी के अंदर में। अब आप लोगों को पता चल गया Unemployment Rate कहाँ पर है। Unemployment Rate ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगा सिटी के अंदर में as compare to village. Village में इंसान भले ही कुछ नहीं कर रहा है फिर भी कुछ ना कुछ करता हुआ वो नजर आप लोग को आ ही जाता है, क्योंकि 70 काम आप लोगों को वहां पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर भी पहले तो देखो कैसे कंपेयर करते हैं, पहले तो गाँव और शहरों को कर लिया, अब मेल और फीमेल में करते हैं यहाँ पर। भाई अगर बात करेंगे यहाँ पर Unemployment Rate के बारे में, जो मेल का डिक्रीज हुआ है 6.1 ये था बेसिकली, अभी 3.2 पर आ गया, और फीमेल का जो था 5.6 था, अभी 3.2 पर आ गया। ये इनके द्वारा फीमेल के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पर जो अगर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट के बारे में आप लोग बात करते हैं तो ओवरऑल यहाँ पर इनके द्वारा डेटा बता दिया है, मेल का कैसे बढ़ रहा है, फीमेल का कैसे बढ़ रहा है। अब जो इंटरेस्टिंग डेटा है वो मुझे यहाँ पर लगा कि इन्होंने मुस्लिम मेल, वो सॉरी मुस्लिम फीमेल और हिंदू फीमेल के बारे में यानी कि वुमेन के बारे में बता दिया, और सिख और क्रिश्चियन वुमेन के बारे में बता दिया। अब यहाँ से आप लोगों को एक नया एंगल पता चलेगा। अगर मैं एग्जामिनर होता और मुझे क्वेश्चन सेट करना होता तो भाई मैं इसको जरूर यूज करता, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मली मेल और फीमेल के बारे में तो हम लोग कंपेयर कर लेते हैं, पर लेकिन पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर में अगर हम लोग जाकर चेक करें कि भाई फीमेल की कंडीशन कैसी है, तो आप लोग चीजों को समझ पाओगे। मुस्लिम जो वुमेन है उनमें अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर ये 15% था बेसिकली अगर बात करें पार्टिसिपेशन का, और ये 21% बढ़ गया, ठीक है। तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन जो है ये बढ़ गया है, यानी कि पॉजिटिव डायरेक्शन में आप लोगों को जाता हुआ नजर आ रहा है। ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर यानी कि जॉब आज की डेट में मुस्लिम वुमेन जो खासकर घर से ज्यादातर नहीं निकला करती थी, पर्दे में रहा करती थी, अब वो भी बाहर निकल कर आ रही है मुस्लिम लड़कियाँ, तो यहाँ पर उनका भी पार्टिसिपेशन बढ़ा है। ये एक अच्छी चीज बोल सकते हो। हिंदू की जो लड़कियाँ बेसिकली जो हिंदू वुमेन है उनका इंक्रीज हुआ है। यहाँ पर देखो ये 26 था इनका और यहाँ पर 33 हो गया है। तो यहाँ से आप लोग कम्युनिटीज के बीच में डिफरेंस देखो, यहाँ पर इनका 15 से 24 हुआ है 21 से लेके 23 के बीच में, और यहाँ पर इनका जो बड़ा है वो भी इसके बराबर नहीं है जो इनका पहले से ही था। तो यहाँ से पता चलेगा कि आज की डेट में जो मुस्लिम सोसाइटी के अंदर में जो कंजर्वेटिव माहौल है वो ज्यादा है, यानी कि आज भी लड़कियों को जॉब करने के लिए अलाउ नहीं करते हैं। ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। आज भी इस तरीके का माहौल आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसमें अगर आप लोग मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं या फिर आप लोग हिंदू कम्युनिटी से आते हैं तो आप लोग खुद भी इस बात को बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि ये रियलिटी है या फिर नहीं, ये आप लोग समझ सकते हैं। सिख और क्रिश्चियन के बारे में अगर बात करें तो सिख के बारे में बात करें तो 19.8 और 26 यहाँ पर सिख का देखने को मिलेगा। और क्रिश्चियन जो लड़कियाँ हैं खासकर वो अच्छे लेवल पर आज की डेट में कहीं ना कहीं एक तरीके से जॉब करती नजर आती हैं, यानी कि क्रिश्चियन सोसाइटी ज्यादा ओपन सोसाइटी है यहाँ पर एज कंपेयर टू मुस्लिम और हिंदू और सिख के कंपेयर में, क्योंकि इनका लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन 34 से बढ़कर 38 यानी कि हाईएस्ट बढ़ गया है। तो इसको आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो। Aamir Hussain not allowed in Muslim family, exactly यही चीजें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है, यही चीजें सोचने वाली यहाँ पर, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या हो गया, तो यहाँ पर अगर आप लोगों को बोले कि इनको डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है, तो सबसे ज्यादा आज की डेट में जो जॉब करती नजर आती है वो है क्रिश्चियन वुमेन। दूसरे नंबर पर आप लोगों को देखने को मिलेगी हिंदू वुमेन, तीसरे नंबर पर आप लोगों को देखने को मिलेगी सिख वुमेन।
और चौथे नंबर पर आप लोगों को देखने को मिलेगी मुस्लिम वुमेन। तो यहाँ पर ये चारों सीरीज में आप लोगों को याद रखने हैं, क्योंकि वुमेन इंपावरमेंट के बारे में जब आप लोग कुछ लिखोगे तो एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बताता हूँ। क्या है वो? कोल्ड हो रखा है थोड़ा सा, <laughs> पानी नहीं होता है, मतलब नाक बहता हुआ सा नजर आता है थोड़ा सा, तो वो हल्का हल्का सा आ रहा है कई बार, ठीक है। तो अभी मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनना। अगर ये पॉइंट आप लोगों ने ऐड कर दिया अपने आंसर राइटिंग के अंदर में और इसके ऊपर में क्वेश्चन भी दे दिया उन्होंने स्टेटमेंट बनाकर, तो आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा कि भाई आप लोग एक अच्छे नंबर लेते हुए नजर आओगे। अगर आप लोग नॉर्मली बात करें कि नॉर्मली आप लोग कंपेयर कर लेते हो कि मेल और फीमेल में भाई फीमेल को ज्यादा सपोर्ट नहीं प्रोवाइड कराया जाता है, ये तो पॉइंट आप लोग लिख देते हो, पर लेकिन डिवीजन जब फीमेल फीमेल का करोगे कम्युनिटी वाइज, भाई एग्जामिनर की आँखें खुली की खुली रह जाएँगी, कहेगा भाई ये है बंदा तो ऐसे ही तो चाहिए। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस चीज को समझ सकते हैं। तो यहाँ पर मेल फीमेल और फीमेल फीमेल के अंदर भी हम लोगों ने यहाँ पर एंट्री डाली, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पर। तो इसी के साथ में एक और अभी यहाँ पर पार्टिसिपेशन आप लोग देखो, इसको और अच्छे समझ पाओगे आप लोग यहाँ पर, ठीक है। इंटरनेशनल वर्कर्स डे किस दिन सेलिब्रेट किया था जरा बताइए, देखता हूँ कौन कौन बताता है। यहाँ पर सेक्टोरल ट्रेंड भी आप लोगों को दिखाया गया है कि जो माइनर इंक्रीज हुआ है वर्कर एग्रीकल्चर में, बट मैन्युफैक्चरिंग में जो जॉब ग्रोथ है वो रिमेन स्टेगनेंट, जो कि हमारे देश की सबसे बड़ी समस्या है। मतलब हमारे देश के अंदर में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट जो है वो ढंग से काम कर ही नहीं रहा है, क्योंकि इसके अंदर में आज के डेट में जॉब ग्रोथ हुआ ही नहीं है, जबकि एग्रीकल्चर में फिर भी थोड़ा सा यहाँ पर इंक्रीज हो गया है, ठीक है। तो वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन इसके बारे में बात की जा रही है दोनों में। कंस्ट्रक्शन वाले सेक्टर में जो यहाँ पर थोड़ी सी रिकवरी हुई है, पर लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ही अच्छी रिकवरी हो गई है, तो ये बात बोली गई यहाँ पर। एक्सपर्ट ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर कुछ एक्सपर्ट है जैसे इकोनॉमिस्ट है यहाँ पर, इन्होंने अपना कंसर्न दिखाया है भाई साहब कि जो रिपोर्ट है वो ये हाईलाइट कर रही है कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट को लेकर कि no improvement in the youth youth एक तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट, ओवरऑल अनएम्प्लॉयमेंट में अगर आप लोग बात करो, पर लेकिन लोग जो हैं आज की डेट में एग्रीकल्चर की ओर अगर जाते हुए नजर आ रहे हैं तो ये अनपेड फैमिली लेबर फोर्स यहाँ पर तैयार हो रही है, ये आप लोग बोल सकते हैं। अब इसको मैं समझाऊँगा और इसकी इंपॉर्टेंस बताऊँगा, तो इस चीज को आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर। और ये कितना इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग इसको ध्यान से समझोगे तो यूपीएससी में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये इतना एम्प्लॉयमेंट, इतना एम्प्लॉयमेंट इतना इंपॉर्टेंट है डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में। अगर बात करें डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, और इसी को लेकर एक्सपर्ट ने अभी कंसर्न दिखाया, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। जैसे अगर मैं आप लोगों को उदाहरण के तौर पर दूँ, एक किसान है, उस किसान के पास में टोटल मिलाकर चार बच्चे हैं, चार लड़के हैं, चलो मान लो, ठीक है, या फिर एक लड़की मान लो।
पाँच हो गए। तो यहाँ पर ये जो चार लड़के हैं, ये किसान जो है इनको मॉर्निंग में उठाते हैं, गरिया कर उनको उठो चलो पड़े हो मुस्टंडे, खा रहे हो पी रहे हो ना किसी काम के, दुश्मन अनाज के। और चारों को चारों बुग्गी झोटा बेसिकली लेता है, उसमें बैठाता है और खेतों में लेकर चला जाता है। पता चलता है कि किसान के पास में टोटल जमीन ही चार बीघे है, तो चार बीघे में चार लोग क्या पांचवा किसान हो गया भाई, ये लगे हुए हैं काम करने में। जबकि इस पूरी चार पाँच बीघे जमीन को एक इंसान अच्छे से डील कर सकता है। तीन लोग इसलिए लगे हुए हैं क्योंकि भाई कोई काम नहीं है तो चल खेत में ही चल निकल कर। ये सबसे ज्यादा खतरनाक चीज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी और इसी चीज को यहाँ पर बोला जाता है डिस्गाइज्ड। बेसिकली एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि ज्यादा लोग लगे हुए हैं जबकि एक्चुअल में उनकी रिक्वायरमेंट नहीं है यहाँ पर। मतलब वो इसीलिए लगे हुए हैं कि यहाँ बस लगे हुए हैं क्योंकि कुछ और काम नहीं है करने के लिए। तो ये नेगेटिव है हमारे देश के लिए, आप लोग ये समझ सकते हैं। तो जो ये एग्रीकल्चर में लेबर फोर्स का पार्टिसिपेशन बता रहे हैं ना, ये इकोनॉमिस्ट इसीलिए कंसर्न है इस चीज को लेकर यहाँ पर कि कहीं ना कहीं ये जो बढ़ रहा है यहाँ पर, ये वर्क फोर्स यहाँ पर बढ़ रही है, ये एक तरीके से आप लोग इसको बोल सकते हो कि बढ़ना हुआ पर लेकिन रियलिटी में बढ़ नहीं रहा है कि भाई एग्रीकल्चर में पार्टिसिपेशन बढ़ गया है, ये रियलिटी में बढ़ नहीं रहा है भाई साहब, तुम्हारे दिल को तसल्ली मिल रही है। तो इसलिए यहाँ पर बोला था, तो ये याद रखना। तो डिस्गाइज्ड अगर कोई आप लोगों से पूछे तो यहाँ पर ये क्या है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कि भाई अगर कोई यहाँ पर इस तरीके से इंसान आ रहा है तो marginal productivity of the labour force is zero है यहाँ पर, यानी कि लेबर फोर्स बढ़ तो रही है आप लोग की भाई, पहले चार आदमी जा रहे थे अब छह आदमी जाने लगे उसी घर में से, पर लेकिन जमीन तो चार ही बीघे है। तो रियलिटी में इंसान बस लग रहा है कि काम कर रहे हैं, काम हो नहीं रहा है यहाँ पर। ये चीज आप लोगों को यहाँ पर समझनी है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक्चुअल जो रिक्वायरमेंट यहाँ पर है दूसरे फालतू में है वो नहीं भी रहेंगे यहाँ पर तो भी भाई कोई प्रोडक्टिविटी पर इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। यानी कि ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे मैं कहता हूँ ना कि उन दोस्तों के पास में मत जाओ जिन दोस्तों के पास में जाने से आप लोग का जाना न न जाना बराबर हो, या फिर उस पार्टी में मत जाओ, उस शादी में मत जाओ जहाँ पर आप लोग के होने और ना होने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो ऐसी जगह ना ही होना पसंद करो आप लोग। तो सेम चीज यहाँ पर बताई जा रही है कि इसका मतलब ये कि होना ना होना बराबर है, तो इसका अच्छा था वहाँ रहो मत, बस ये चीज, ये चीज सोच लो आप लोग यहाँ पर। अब इसको थोड़ा ध्यान से सुनना आप लोग यहाँ पर। एक तो हो गया डिस्गाइज्ड, अब यहाँ पर डिस्गाइज्ड आप लोगों से यूपीएससी ने पूछ लिया, आगे चलकर सीजनल पूछ सकता है। सीजनल क्या है? अभी जैसे गेहूँ कटाई होती है तो भाई बहुत सारे लोगों को जॉब मिल जाती है गेहूँ काटने के नाम पर। जब कहीं पर मान लीजिए अगर आप लोग सर्दियों में देखोगे तो अक्सर सर्दियों में पहाड़ी इलाकों में लोग बर्फ देखने जाते हैं, तो वहाँ पर होटल इंडस्ट्री जो है वो बूम पर आ जाती है, तो वहाँ पर बहुत सारे लोगों को जॉब मिल जाती है। तो सीजनली अगर आप लोग देखोगे तो इस तरीके से कई बार सीजन में एम्प्लॉयमेंट मिलता है और हट भी जाता है। तो इसको सीजनल ऑक्यूपेंस, सीजनल ऑक्यूपेंस आप लोग बोल सकते हो कि सीजनल है यहाँ पर ये, ठीक है।
तो ये इसकी वजह से भी कई सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर आप लोग किसान के परिवार से आते हैं तो ये चीज़ जो मैंने आप लोग को अभी बताई है, ये आप लोग समझ भी पा रहे होंगे, ठीक है। दूसरा है स्ट्रक्चरल। स्ट्रक्चरल का मतलब क्या है? स्ट्रक्चरल का मतलब यहाँ पर ये देखने को मिलेगा कि जैसे कि आज की डेट में मार्केट में जैसे किसी इंसान को ज़रूरत है, मतलब मुझे मान लीजिए किसी एक टीचर की ज़रूरत है, जो टीचर जो है वो मल्टीपल लैंग्वेज में पढ़ा सके, पर लेकिन मुझे सारे के सारे जो टीचर मिल रहे हैं वो सिंगल लैंग्वेज में मान लीजिए पढ़ाने वाले मिल रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट में जॉब नहीं है, मार्केट में जॉब है, पर लेकिन उस इंसान के लिए जॉब है जिसके पास में स्किल है। अगर स्किल आप लोगों के पास में उस लेवल की नहीं है तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है। तो ये बोलना कि मार्केट में जॉब नहीं है, ये बोलो मार्केट में उस जॉब के लिए उतना स्किल वाला इंसान नहीं है। तो जब मिसमैच हो जाए जॉब अवेलेबल मार्केट में जो है और यहाँ पर जो स्किल है इंसान के पास में, मतलब ये बिल्कुल ऐसे होगा कि मुझे चाहिए एक इंसान जो कि जापानीज में पढ़ा ले, पर हर एक इंसान जो है वो इंग्लिश में पढ़ा रहा है। तो भाई जापानीज यहाँ पर पढ़ाने वाला इंसान चाहिए ताकि उन बच्चों को तैयार किया जा सके जो जापान में जाना चाहते हैं। तो ये समझना पड़ेगा आप लोगों को यहाँ पर। तो ये बोलना कि मार्केट में जॉब नहीं है, हमारे पास में वो स्किल नहीं है, इसलिए यूपीएससी आप लोग बोलते हैं कि यू आर नॉट क्वालिफाइड. मतलब मतलब यूपीएससी के पास में जॉब है, आप लोग को उसका स्टैंडर्ड क्वालिफाई करना पड़ेगा वहाँ तक पहुँचने के लिए। आप लोग ये बोलो कि नहीं ऐसे ही आ जाएँगे उठकर, तो यूपीएससी नहीं भाई, तुम्हारा स्टैंडर्ड जब ये हो जाएगा, इस लेवल का हो जाएगा, तुम्हारा सोच सोचने का तरीका इस लेवल का हो जाएगा थॉट, तब मैं तुमको बोलूँगी कि यू आर क्वालिफाइड. तो फेलियर और क्वालिफाइड में डिफरेंस आप लोगों को नजर आएगा, अनक्वालिफाइड और क्वालिफाइड में, या फेलियर और अनक्वालिफाइड में डिफरेंस है। फेलियर का मतलब है कुछ करने के लायक नहीं है इंसान, जिंदगी में फेल हो चुका है। तो अनक्वालिफाइड का मतलब है कि एक स्टैंडर्ड मीट नहीं कर पाए आप लोग कि मेरा ये स्टैंडर्ड है, मेरे से मिलना है, मेरे से दोस्ती करनी है। तो आप लोगों ने अगर अपना क्राइटेरिया सेट कर लिया कि ये स्टैंडर्ड होना चाहिए मेरे से मिलने का, मेरे से दोस्ती करने का, तो आप लोगों ने सामने वाले को बोल दिया है कि भाई अगर मेरे से मिलना है ना तुझे, तो सबसे पहले तुझे यूपीएससी का सिलेबस क्लियर होना चाहिए। अगर तेरी उंगलियों पर यूपीएससी का सिलेबस है तो ये स्टैंडर्ड है मेरा कि तू मेरे साथ में दोस्ती कर सकता है। इसका मतलब है कि तू पढ़ने वाला बच्चा है, ठीक है। अगर यूपीएससी का सिलेबस तेरी उंगलियों पर नहीं है तो भाई तू मेरा दोस्त नहीं बन सकता। तो ये कंडीशन आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो मार्केट में मिसमैच चल रहा है, ठीक है। साइक्लिकल कैसे होता है? जैसे बिजनेस की साइकिल होती है कई बार, ठीक है। जैसे बिजनेस की साइकिल है जहाँ पर कई बार क्या होता है, रिसेशन आ जाता है। जैसे 2008 में रिसेशन आ गया, ठीक है। अभी कोविड 19 के टाइम पर भी कंडीशन ऐसी बन गई थी। तो उस टाइम पर मार्केट में जब प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी नहीं है तो भाई प्रोडक्ट बना के कंपनी क्या करेगी, तो कंपनी भी प्रोडक्ट बनाना बंद कर देती है, तो बहुत सारे लोगों को फायर कर देती है। अभी देखा आप लोगों ने दुनिया भर के लोगों को फायर किया गया। तो यहाँ पर रिसेशन या फिर डिक्लाइन होता है इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर में, तो तभी भी कुछ टाइम के लिए बहुत सारे लोग जो हैं वो बेरोजगार हो जाते हैं। तो ये भी बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। समझ में आ रहा है यहाँ पर?
एक ये चीज आप लोग समझ सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर टेक्नोलॉजिकल, ये भी काफी इंटरेस्टिंग है, इसको थोड़ा सा आप लोग ध्यान से सुनिएगा। नॉर्मली हम लोग इस चीज को भी इग्नोर कर देते हैं, पर ये इग्नोर करने वाली कतई नहीं है, ये मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूं। यहाँ पर जब टेक्नोलॉजिकल हम लोग बात करते हैं, अभी फिलहाल एआई आ रही है मार्केट में, ठीक है। इससे पहले कुछ ना कुछ चलता रहता था भाई साहब, पहले कुछ हो रहा है फिर कुछ हो रहा है। अभी अगर आज की डेट में हमारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर में एआई के जो इस्तेमाल है, अगर उनको इस्तेमाल करना स्टार्ट हम लोगों ने नहीं किया तो क्या होगा भाई, बहुत सारी हमारी गवर्नमेंट की चीजें जो है हम तक नहीं पहुंच पाएगी, बहुत सारी चीजें पीछे छूट जाएंगी। अभी एक वीडियो मुझे मिली, पता नहीं कहां से मेरे सामने आई वो, या मुझे मतलब पता नहीं किसके द्वारा शेयर की गई, उसमें एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बताता हूँ, मतलब मैं देखकर हैरान था। अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर कर ये काम किया जा रहा है। मान लीजिए ये इंसान है, ये कोई ए इंसान है, ये कोई बी इंसान है, ये ए इंसान जो है, ये बी इंसान जो है, इस बी इंसान का जो है शरीर जो है वो पैरालिसिस है, शरीर पैरालाइज हो चुका है इस बी इंसान का। और ए इंसान जो है इसकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है रोड एक्सीडेंट के अंदर में। तो भाई इसका शरीर जो है वो ठीक है, इसका सर फूट गया है। तो यहाँ पर यह किया जा रहा है कि इसका सर निकाल कर इसके शरीर पर लगाया जा सकता है मशीन की हेल्प से। ऐसे एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं आज की डेट में, यानी कि इंसान का सर चेंज कर देंगे, उसका सर उसके सर पर पहुंचा देंगे। समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर? तो इस लेवल पर आज की डेट में साइंस जो है वो आप लोग को बढ़ती हुई नजर आ रही है, और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मैं आप लोग को बता दूं, इसको आप लोग हल्के में नहीं ले सकते हो कि भाई साहब सारा का सारा जो सिस्टम है वो मशीन से किया जाएगा। और आप लोग इसको यूट्यूब पर सर्च भी करके देख सकते हैं, head replacement with the help of technology. तो ये आज की डेट में एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं, तो सोच के देखो किस लेवल पर चल रहे हैं। तो कल को चलकर मार्केट में अगर अच्छी टेक्नोलॉजी आ गई और सामने वाले ने उस टेक्नोलॉजी को अपग्रेड नहीं किया तो पीछे छूट गया। तो कई बार जब कंप्यूटर आए थे बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए थे, फोन कंप्यूटर आए बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए। अभी ऐसे ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर कोई सीख नहीं पा रहा है इसको, तो बहुत सारे लोग फिर से बेरोजगार होते हुए नजर आएंगे। इसलिए कहते हैं कि भाई टेक्नोलॉजी के साथ में अपने आप को अपग्रेड कर लेना चाहिए, नहीं तो पीछे छूट जाओगे। तो यहाँ पर वो लोग जॉब लॉस कर देते हैं जो अपने आप को चेंज नहीं कर पाते हैं उस टाइम पर, इसको आप लोग समझ सकते हो। मतलब टेक्नोलॉजी क्या कर रही है, रेडीमेड बेबीज के बारे में बात चल रही है, ठीक है। ये मार्केट में आ चुका था भाई, ये रोक दिया गया बाकायदा, क्योंकि सोच के देखो। अच्छा, आप लोगों के माइंड में ये थॉट आया जो मेरे माइंड में आया उस टाइम पे, जब इस इंसान का सर इस इंसान के शरीर पर लगाया गया, तो मतलब मुझे एक ऐसा थॉट आया, मैंने कहा अगर यार ऐसा होना स्टार्ट हो गया तो ये तो बड़ी खतरनाक चीज है। यहाँ पर ये ऐसा भी कर रहे हैं कि भाई साहब उसका फेस भी चाहे तो फेस भी रिप्लेस कर सकते हैं यहाँ पर उस इंसान से दूसरे इंसान को। अगर कल को चलकर कोई ऐसा इंसान है जो कि बहुत ही अमीर आदमी है, उसको मरना नहीं है, उसको अमर होना है। तो वो क्या करेगा, वो भाई साहब अपना फेस जो है, अपना सर जो है उसको रिप्लेस कर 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 दूसरी बॉडी के ऊपर रख, रखता रहेगा और उसकी बॉडी जो है वो हमेशा जवान रहती रहेगी। और फेस को फ्रेश बनाने के लिए आज के डेट में दुनिया भर के सिस्टम में आप लोगों को पता है, सारे के सारे जो हीरो हीरोइन है उनकी उम्र देखना आप लोग, सलमान खान की उम्र देखना उठाकर, शाहरुख खान की उम्र देखना, इनकी उम्र जो है वो हमारे फादर साहब से कम नहीं है भाई साहब। और हमारे फादर साहब का फेस देखना एक बार कैसा है और इनका फेस देखना एक बार उठाकर, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा ये इतने इंजेक्शन, इतने ज्यादा ये मेडिसिन लेकर अपने बॉडी को इस तरीके से फिट रख पाते हैं, फेस की इतनी सर्जरी करवाते हैं। मतलब इनको नाक पसंद नहीं आ रहा तो ये नाक चेंज करवा देते हैं, इनको होठ पसंद नहीं आ रहे तो होठ चेंज करवा देते हैं, पता नहीं क्या क्या, मतलब बुटेक बुटेक पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे शायद नाम एक बार देख रहा था मैं किसी आर्टिकल्स के अंदर में, कुछ बोलते हैं कि क्या करवाते हैं अपने, मतलब नाक को चेंज करवा देना, अपने होठों को चेंज करवा देना, होठों को बड़ा कर देना, नाक को साफ बना देना। अगर भाई साहब बाल नहीं है सर पर, बाल खुदवा के बाल गड़वा देना, ठीक है। तो ये आज के डेट में इतने काम तो नॉर्मली हो रहे हैं आज की डेट में, ठीक है, ये तो आप लोगों ने नॉर्मली देखा होगा। तो ये अपने आप को बुजुर्ग नहीं होने देते, तो टेक्नोलॉजी का इस लेवल पर इस्तेमाल यहाँ पर चल रहा है। तो हो सकता है कि सामने वाला अपने आप को अमर करने लगे और भाई साहब जब भी दिखे किसी का सर उठाकर अपने सर पे चढ़ा लिया, ठीक है। इसी के साथ में फ्रिक्शनल होता है यहाँ पर। फ्रिक्शनल क्या होता है कि भाई जहाँ पर मैं जॉब कर रहा हूं वहाँ पर मैं जॉब करते करते खुशी नहीं हूँ, भाई मुझे तो दूसरी जॉब में शिफ्ट होना है, तो थोड़ी देर के लिए अनएम्प्लॉयड रहना पड़ेगा दूसरी जॉब के सर्च के चक्कर में। स्मार्ट लोग क्या होते हैं, एक जॉब करते करते दूसरी ढूंढ लेते हैं, ठीक है, पर लेकिन कई सारे जो है थोड़ा सा टाइम के लिए कई बार हो जाता है, तो इसको फ्रैक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट भी बोला जाता है। तो ये कैटेगरीज है अनएम्प्लॉयमेंट की, छह कैटेगरीज जो आप लोगों को यहाँ पर याद रखनी है, जिनमें क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुके हैं कई बार, तो आगे भी बन सकते हैं। और जब यूपीएससी ने पूछ लिया तो आप लोग की स्टेट पीसीएस क्वेश्चन पूछने में शर्माएगी नहीं, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। तो इसलिए इस चीज को आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना। ब्लड चेंज करते हैं, हाँ ब्लड भी आराम से चेंज करते हैं आज की डेट में, ब्लड तो पूरी बॉडी का आराम से रिप्लेस किया जा सकता है आज की डेट में। और जैसे ही ब्लड चेंज होता है, नया ब्लड आता है, तो बॉडी के अंदर में न्यू एनर्जी आप लोगों को देखने को मिलती है। और ये मैंने तब देखा जब मेरे ताऊ जी के जो लड़के थे उनको ब्लड कैंसर था, तो जब ब्लड कैंसर था उस टाइम पर तो उनकी बॉडी में ब्लड को रिप्लेस किया जा रहा था टाइम टू टाइम। तो जब ब्लड की कमी हो जाती थी तो चेहरा मुरझाकर ऐसा हो जाता था जैसे कि वो उसकी जिंदगी में मतलब ऐसा लग रहा था कि यार चेहरा बिल्कुल इतना छोटा सा हो जाता, बिल्कुल बच्चा सा। और अगले दिन ब्लड चढ़ गया तो भाई 24 घंटे के अंदर अंदर में चेहरा ऐसा लगता था जैसे इसको कुछ भी नहीं है। तो वो कंडीशन देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हो, ये बहुत ही एक तरीके से अलग लेवल की चीजें हो जाती है, ठीक है, समझ में आ गया।